गुट मरिंग स्टूटेंट वेल्कम टो आओर नेक्स्ट वर्च्वर्च्वर्ट ग्लास तो एटी देखिवा आमें जो पटितेले उपस कंसेप्ट रहां जेत्तको पोर्शन पटितेले सब बुटी इंपोर्टांट पार्ट होचे आमारे इंहरीटांस एंड आमारे बोर्ड भी इंहरीटांस प्से onda बुटी इंपोर्टां इतरे देखओ आमें उप्लास जाने आ तो किम्ते डिक्लार करा चीर है शीटा भी जाने चीराए डिराइप किम्रीक हो थे तो आजी, देखिवा, inheritance रो concept देखिवा, और तारो types रो देखिवा, जो दे आमे कबे बोड पाईंग, बोड पाईंग बोहुत important यह question, inheritance है, inheritance जो, जिम्मि थेहले भी अमरो question रहा है, inheritance concept रो स्य और बोटे question रहा है, maybe one mark, two mark, three mark, और seven mark, किम्मी थेहले भी question रहा सी भा, But inheritance concept उपरे शी और कुश्छीन ऐसे. Okay. तो concept clear रही बो. Okay. तो inheritance कौनो को जी? Inheritance is a technique through which one class derived from a old class. एड़ा कौनो? Now, it is a technique through which through which one class derived from old class. Okay. तो या मनने कोड inheritance concept रही कोडो को होचे? ना अल्रेडी तुम्हारो बोटे class होची and say class through. सपोज एठी होचे होची class A and say classroom, आउगोटे class तुम्हें create कोरूचो जोटे की तुम्हें class A रह सबू data type हो, variable सबू कोड़ी रही यूज़ कोरूचो? आउगोटे class रही यूज़ कोरूचो बुजियेला? inheritance concept रहे कौन को होची? ना गोटे class होची? से classroom, आउगोटे class derive होची? 2, गोटे parent class होची? आउजे parent class रहोटे derive class बहता कौन को हजे? child class गोटे ओछी? ओके? तो एइट होची? अमर कौन? एई concept गोड़ोड़ो प्रोग्रामिंग करा जे? सत्त वड़ोड़ो inheritance concept रहोओ use करेवाँ कोरंदी? काण पाई ना अम्मे कोडिंग को रिरेट करिवानी आउथर एगेन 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 आमको चीम्ति लिखीवा को पडिवानी सतिवाई अमरू इन्हेरिटांस कंसेप्ट अमरो यूस है ची ओके यारे देखिवा अमरो काणो ना यूस्फुल्नेस यूस्फुल्नेस ओफ इन्हेरिटांस लो कोस्ट सब्ट्वेर लो कोस्ट सब्ट्वेर मने जो दिकोटे सब्ट्वेर टे डिजाइन हुची तारो जो कोडिंग हुची अमरो बहुत इजीरे अमरो कोडिंग है जीवा जै अमरो को एगेन एगेन अमरो कोडिंग को आउचरे आउचरे लिखे आको कोडिवा नहीं उनली गोटे क्लास रो डेटा को आउचरे क्लास को आमें कौण करदाबा ना यूस करिदाबा पुझे अला देन कोणो ओब्जेक्ट ओरियंटेड हाइयर की इटी उस ओब्जेक्ट ओरियंटेड हाइयर की ओके हाइयर की माने कोणा लेखे जान थीली आमे घोटे ट्री-like structure जी मी देकिए गोटे रूट रूट रू बाहार ची प्रांचेस बाहार रीचिए सिम्मी तिहीं आमोरी इंहेरी टांस्रेपे गोटे root node रही भो बागोटे root class रही भो एल सही root class रू आगोटे कौन बहार थी भो उनना branch रो, सही root रो branches सोब बहार रही थी भो branch class भी तको कुखा जाए ओके तो easy to derive और आगोटे कौन ही पे रही भो easy to implement implement करी वह भी अमरो कौन ही भो and easy ही भो तो आमें चू inheritance concept रही यूस करी भा तो आमें कौन किमेती यूस करी भा तो आमरो इटी गोटे keyword यूस हूँची जिमते के data type आमें पढ़ी थी ले गोटे define करिया पाएं तो inheritance को भी define करिया पाएं आमरो गोटे keyword यूस करा हूची बी ता मनें कौन ना बी क्लास को एक्स्टेंड करी ची किये ना क्लास ए तो नॉर्माल आमरो इटी कौनर हुए जोदी क्लास ए मोरो रही गो पैरेंट क्लास क्लास बी एक्स्टेंड क्लास ए बाने क्लास एरो सबुत को वेरियेबूल सबुत को डेटा को के यूस करूची ना क्लास बी यूस करूची तो एक्स्टेंड क्यूवर्ड इंडिकेड करे ना इन्हेरी टांस बुझेला ता में इंटर्फेस भी पोढ़ी तिले फोडम इंटर्फेस टे कोड़ी देखी तिले नॉन प्रिमिटिव डाड़ टाइप तो नॉन प्रिमिटिव डाड़ टाइप के अमरो को डेटी यूस होची बुझेला इंटर्फेस कीवाड अमरो डेटी यूस में अल्सो मनने रोखी थी वो extent keyword तो जोदी कोशी नहीं से ला which keyword is indicate inheritance तो तर्माब आमारो कॉण extent keyword indicate inheritance तो एपे next दिखिवा हमारो types of inheritance देखा वेटा only theory ही होची and तारा dummy coding होची तो आजी आमें theory देखिवा then next class रहा हमें dummy देखिवा तो फास्ट आमारो total आमारो inheritance केतरा आची ना पांचोटा आची आमारो total inheritance तो एग्जामरे जोदी inheritance पड़िवा total पांचोटा को लेखिवा को पड़िवा बुझी है ला फास्ट होची single inheritance then होची multi level inheritance then होची multiple inheritance okay then होची hierarchical inheritance then last one होची आमरो कोणो ना hybrid inheritance तो single inheritance तो single inheritance रे कोणोर होई भो ना गोट्टे ही ख्लास रही भो तो गोट्टे क्लास रहा आओ गोट्टे क्लास रही थी भो ना sub class थी भो तो सपोज मुरीट ही आओ आओ गोट्टे क्लास रही थी थी भो तोyi हिभो रही थी भो अब गोट्टे ही तर चाइल्ड ही गोट्ट प्लास थी भो ना कोणोणों ना क्लास B तो यह class को कौन को हाजे? ना parent class parent class भी को हाजे then best भी को हाजे ओके तो parent class और best class भी को हाजे and यह कौन कोरूची? ना तार गोटे soft class क्रेट करीची? ताको कौन को हाजे? ना यह जोदी parent है ला ताको यह तार कौन हाब हो? ना child class और अमें कोई परिवा? sob class and date कोन होची? extend कोरूची कौन extend कोरूची? class A रो सब्बु प्रप्रपोटी class B extend कोरूची आमें inherit कोरूची inherit कोरीवा माने कौन चिमिते आमे parents to all character सब्बु जिंसां में inherit कोरीके आनोची तो exactly programming रिवी सिमिती हबो गोटे best class रूँ आव गोटे तार child class कोन कोरूची? ना तार सब्बु तको function तार सब्बु तको characteristic इन्हेरीट करीके आनोची ता मने होची function एंड characteristic मने कोणो ना एथरे यूज जैए थी वाँ variable पकी ची function जोदी आमोरे यूज जैए ची same function पामे जोग होची method सब्बु यूज जैए ची class member, method class member and method आमे जानीचे class member कोणो? class B तेरे जहाँ भी use होची समानोगो class member ही उखाजए तो class member and method जहाँ भी class A रहे होची सब्बु तको use कोड ही परिवो ना class B रे ही परिवो मुझे यहला? देन देखा multi-level inheritance multi-level ता वने कोणो? बहुत level परिवो, तो diagram लाए class A देखाओ इनने री टांसरे A सबो diagram कोरिवा निहाती दोर करे एटा उनली मुझे सोटकोट रे कोरूची note down कोरिवो, पौर इमुझे proper note प्रोबाइट कोरिवे class A कोरू extend कोला किये ना class B and class B रो आखोटे class होची कोणो extend कोरिची class C ता मने डी केत्रे लेबल हेला level 1, 2 and 3 तेंटा लेबल तो ये कोणो ना ये हुची parent class कहा पाई ना class B पाई but class B डा कहार parent class ना class C रो तो जोदी class A रो प्रपटी class B इनहरेट कोरिची and class B रो प्रपटी class C इनहरेट कोरिची ता मने indirectly class C रो class A रो प्रपटी की इनहरेट कोरिची ना class C इनहरेट होरिची तो मोजीरे mediator रो हेला के ना class B जिमीती की ये हुची कोणो ना grandparent class लेखी दियो इड़ा इड़ा कोणा आमरो ना grand parent class grandparent class इड़ा होची आमरो कोणो parent class एड़ा होची आमरो कोणो जारो child class जिमीती की आम्मा भखेरे जो प्रपटी होची आम्मा पेरेंस टू मेलीची आम्मा पेरेंस मेलो करे जो प्रपटी होची समयने काठो आपरी बुचिवा, हैले जत्वड़ प्रोग्राम, डोमी प्रोग्राम करीगी हुचिवा, जत्वड़ कंप्रेट कंसेप्ट क्लियर ही जिवा, ओके, तो यह भी देखो, मल्टिपूल इनहेरिटांस, मल्टिपूल इनहेरिटांस कोणो, ना दुईटा क्लास, मल्टिपूल, ना सपोज क्लास A अची, और क्लास B अची, और क्लास A और B में सिखेतां करो गोटे क्लास क्रियेट हुच, क्लास C, ताम अने, इनहेरिटांस कोंसेप्ट बद जाभारे एई कोंसेप्ट को फोलो करे नहीं, कौन पाएं, जाभारे सोबो बड़े गोटे क्लास रू तुम्हें इनहेरिट करी परिवो, मल्टिपूल क्लास रू इनहेरिट करी हब बनी, काईगे ना इये गोटे अलगा क्लास रू ची, ये भी गोटे अलगा क्लास ही ओची, एई थिरे थिवा method and function अलगा आची, जो दे आटे टाइम गोटे क्लास राकू इनहेरिट करू ची, दी टाया करो different, different प्रपोटी कू, ताहाले आमारो कोडिंगरे कौन आशीबो, ना error आ आशीबारो थिवा, सेटा आशीबो नहीं, तो एई जिंसो implement होने को थिरे, ना चापा रहे, बट यूज हो ची किने, यूज हो ची, किमी थी यूज हो ची, ना by using interface, by using interface, इंटर्फेस्टा कोट पर थिले, non-primitive data type, interface, by using interface, multiple inheritance को कोण करा हो ची, जा आवारे possible करा हो ची, ताही जो इंटर्फेस्टा कमो कोण, नासी एई जो data class वी तेरे कोण करेवो, मास्ट वोटे connection create करेवो, ताह पर ही आमारो class C create थी परीवो, बुझी यहला, तो otherwise, जोदी question आसी वो, जे, option दे थिवो कोणो, ना multiple inheritance, ओके, जोदी question दे आसी वो, तमारो, कोई inheritance, जावा सपोर्ट करे नाहीं, तो option दे थिवो, multiple and hybrid inheritance थिवो, तो इई दीटा जे को जो inheritance हो ची, एई दीटा inheritance आमारो जावारे, सपोर्ट करे नाहीं, बाई using interface, ना मनों कोण कोरा जाए, ना implement कोरा जाए, एई वो रे जिमती direct आमें अप्लाई कोरूचू, एई दीटा आमारो direct आप्लाई हुए नाहीं, ओके, तो देखिवो, अबे, hierarchical inheritance कोणो, ना hierarchical inheritance means, सपोज, गोटे class अची, गोटे class रो, multiple child class अची, class B, class C, and class D, तो hierarchical means कोणो, ना गोटे tree-like structure, तो एटी कोणो हुझी, ना गोटे parents class रो, multiple child class अमरो रो हुझी, and 8 आमरो कोणो हुझी, गोटे class रो हुझी है, तो inherit ही पर हुझी, easy method रहे, तो it is also supported by Java, ओके, बुझी है ला, then, hybrid कोणो, hybrid means हुझी, combination of two, जेहे तो it is a combination of two type of inheritance, कोणो, कोणो, ना multiple and multi-level inheritance मी सी की, कोणो हुझी, ना hybrid inheritance create करांती, जोड है कि Java directly support करे नहीं, हुझी बार-बार हुझी, directly support करूने, बट indirectly implement हुझी, by using a keyword interface, बुझे ला, तो generally Java कोई-कोई inheritance को support करूची, ना single inheritance, multiple inheritance and hierarchical inheritance, एक तिनी तो type रो inheritance को Java completely support करे, multi-level inheritance को support करे, सारी, multiple inheritance को support करे नहीं and hybrid inheritance को भी आमारो support करे नहीं, बट जेते वले question रे आसी वो, question रे तुमाको सब्बू दको को mention करिवा को पड़िवा, suppose question रे आसी ला, what is inheritance and discuss all types of inheritance, ता मने तम्मो को ये पांच्च्डा दको inheritance तुमाको कान करिवा को पड़िवा, mention करिवा को पड़िवा, एंड मने रखो, तुमें programming करो बान नो करो, example दियो बान नो दियो, बट एई सब को चो diagram होची, diagram सो पड़े मने रखो, diagram होची necessary, कहां पही ना inheritance पाई, बुझे ला, तो अर्थी के होची आमारे inheritance तो concept, तो next class रे, आमें each and every, जो inheritance होची, तारो coding ठाको देखिवा, किमीती implement होची, दो में, बा, आमें को ही पेरिवा, ताको syntax, ओली छोटो-छोटो small example रे, आमें देखिवा, अई उरे सब किमीती implement होची, ओके, thank you all of you, God bless you all.